रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का बयान सामने आया है। सुरेश के ऊपर भ्रष्टाचार का दाग नहीं लगा है, रक्षा मंत्री ने ये बात कही है। और साथ ही उन्होंने कहा कि BJP ने जो घोषणा की है उसे पूरा किया है। हम जनता के भरोसे को टूटने नहीं देंगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अमेठी से ये बात कही है और इसी के साथ में उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी ने जनता की हरदम चिंता की है और पीएम जनधन योजना के तहत सबका खाता खुला। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने ये तमाम जो कि BJP की उपलब्धियां हैं वो गिनाई और साथ ही कहा कि किसानों की सिंचाई के लिए मुफ्त में बिजली भी उपलब्ध करवाई, दो करोड़ टैबलेट और स्मार्टफोन अब मिलेंगे, ये बात रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कही है। आपको बता दें कि यूपी के अमेठी से रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बड़े दावे किए और साथ ही कहा है कि सुरेश के ऊपर जो भी भ्रष्टाचार का आरोप है वो गलत है। और इसी के साथ में उन्होंने ये भी कहा कि BJP ने जो घोषणा की है उसे पूरा किया है। और साथ ही रक्षा मंत्री ने कहा कि हम जनता के भरोसे को टूटने नहीं देंगे और आगामी दिनों में लगातार जनता के लिए काम करेंगे। और इसी के साथ में उन्होंने कहा कि पार्टी ने हमेशा ही जनता की चिंता की है और पीएम जनधन योजना के तहत सबका खाता खुला, ये बात रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कही।
साल के तीन सौ पैंसठ दिन, चौबीस घंटे और सातों दिन हर हालात, वाकयात की, हर खबर की, हर दस्तक को देखने के लिए Anb News के यूट्यूब चैनल को करें सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को करें फॉलो। उठाइए रिमोट और जुड़िए Anb News के साथ। टाटा स्काई चैनल नंबर एक नौ दो सात और एयरटेल चैनल नंबर तीन पाँच छह पर अब A N B news Jio T V, Mobi app, Airtel Xstream O T T, Instagram, Twitter, Google Play और ऐप स्टोर पर भी अवेलेबल है। Anb News, आपकी बुलंद आवाज, आपकी बात।